हे गाइस देखो ये सारे स्टॉक्स किसके पास है, जरूर वीडियो देखिएगा। अदानी सर, अदानी से रिलेटेड यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी बड़ी खबर आपको देखने को मिल जाएगी सर। और ज़्यादातर तो सर सीमेंट से रिलेटेड, अदानी सीमेंट जो कि आप बोल सकते हो Ambuja cement sir, Adani cement मतलब अंबुजा सीमेंट, ठीक है। अब अगर देखोगे तो सर अंबुजा सीमेंट ने बहुत बड़ा एक्विजिशन किया है सर, इसकी वजह से इसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी। अदानी यहाँ पर बताया जा रहा है कि टेन थाउजेंड करोड़ का सर सीमेंट बीट यहाँ पर देखने को मिला, ये बहुत बड़ा डील होते हुए नजर आया है सर, जो कि हैदराबाद में आपको देखने को मिलेगा। और इसकी वजह से सर कंपनी ये जो ये जो पेना सीमेंट आपको देखने को मिल रहा है, अंबुजा सीमेंट ने हंड्रेड परसेंट स्टेक अक्वायर कर लिया, ऐसा पूरा ten thousand four hundred twenty two crore में सर। इसकी वजह से इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी सर, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। अंबुजा सीमेंट का जो प्रॉफिट करने का जो ये क्या बोलते हैं सर, जो प्रॉफिट करने का जो ये था सर, ये कैपेसिटी था वो बढ़ जाएगा। और क्योंकि सर इनका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा और सर इनका एक एरिया भी हो जाएगा। कहने का मतलब है आप समझ लीजिए कि सर ये है इंडिया, ठीक है। अब इंडिया में सर मान लेते हैं यहाँ पर सर अंबुजा सीमेंट है, अब मान लीजिए इस कोने में है सर ये ये जो देखने को मिला, ठीक है, पेना सीमेंट। अब यहाँ पर जो ये है तो इसने सर इसको खरीद लिया। अब ये क्या करेगा, अपना रिसोर्स देगा, अपना टेक्नोलॉजी देगा, अपना मैनेजमेंट देगा और बड़े लेवल पर प्रोडक्शन करेगा और इस एरिया में भी सर अपना ये क्या कर लेगा, कब्जा कर लेगा सर। जितने भी और भी कंपनी है सर उनको साइड करके अपना पूरा जो है सर अपना प्रोडक्ट सेल करना स्टार्ट कर देगा। और इस एरिया में तो सर इसका दबदबा है ही करके, तो इसलिए सर ये लोग खरीदते हैं, इसलिए कंपनी को खरीदते हैं। एक ऐसा टाइम था जहाँ पर देखोगे छः महीने पहले तो ये बहुत नीचे मिल रहा था सर, एक साल पहले तो देखोगे तो ये जब गिर चुका था हिंडनबर्ग की तरफ से जब खबर आया था तब से सर ये स्टॉक जो है सिक्सटी परसेंट से भी बड़ा रिटर्न निकाल के दे चुका। और जब उसका खबर आया था तो यहाँ पर ये गिरावट देखने को मिला था सडन, जो कि ये जो स्टॉक गिरा था लेकिन ज़्यादा नहीं गिरा था, लेकिन फिर भी सर मान लीजिए फोर्टी परसेंट तो गिर ही चुका था। फोर्टी परसेंट गिरने के बाद आज देख लीजिए किस कदर ये भागता हुआ नजर आ रहा है और डबल हो चुका है सर नाइन्टी फाइव परसेंट। तो गिरे हुए स्टॉक से डरना नहीं चाहिए सर हमें कभी भी। और जैसे ही ये खबर आई सर तो यहाँ पर जितने भी बड़े बड़े ब्रोकरेज हैं सर, मतलब जितने भी बड़े बड़े ये एनालिस्ट वगैरह होते हैं सर, सभी लोग यहाँ पर बुलिश हो गए कि नहीं भाई ये तो एक अच्छी खबर है, ठीक है। तो ये इन लोगों को पता होता है सर कितनी इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाएगी इसके हिसाब से। देखिए वन प्लस वन कितना होता है, सिंपल स्ट्रेटेजी मैं आपको आज बता दूंगा। वन प्लस वन कितना होता है, लोग बोलेंगे टू होता है सर। बिल्कुल आप लोग जो बोलते हो ना सर वो बिल्कुल सही होता है जो भी आप जवाब देते हो, लेकिन सर अगर आप देखोगे उसको अगर लैंग्वेज बदल दिया जा रहा है सर तो गलत हो जाता है, ऐसा हो जाता। लैंग्वेज बदल देने से नहीं है इसका मीनिंग अलग हो जाता है sir. One plus one two जरूर होता है, लेकिन सर फाइनेंस की दुनिया में वन प्लस वन टू नहीं होता है सर, बिल्कुल नहीं होता। वन प्लस वन कितना होता है sir, one plus one three होता है। आप लोग बोलेंगे भाई अजीब आदमी हो, वन प्लस वन थ्री होता है, कहाँ पढ़ाई किया हो। देखिए मैं आपको बताता हूँ, समझिए। अगर मान लेते हैं कि सर एक कंपनी है, ठीक है, अब एक कंपनी, ये कंपनी है जो सौ रुपये कमा रही है। अब ये कंपनी भी है सर, ये कंपनी मान लीजिए कि ये कंपनी भी है, तो ये कंपनी भी सर कितना सौ रुपये कमा रही है। आप करोड़ में मान लो या जितने भी मान लो अपने हिसाब से, ये कंपनी भी कितना कमा रही है, सौ रुपये कमा रही है भाई, चलो ठीक है। ये कंपनी भी कितना कमा रही है सर, सौ रुपये कमा रही है, बिल्कुल सही है सर, सही है नहीं है सर, बिल्कुल सही है। अब एक बात बताइए, दोनों कंपनी बोल रही है कि भाई देखो हम दोनों मर्ज हो जाते हैं, साथ में मिलके काम करेंगे, साथ में मिलके काम करेंगे, चलो अच्छी बात है सर, साथ में मिलके काम करेंगे। अब जब ये दोनों मिल जाते हैं कंपनी, तो ये दोनों कंपनी का प्रॉफिट कितना हो जाएगा आप बताओ तो।
बताओ तो सर ये कंपनी का जब एक कंपनी सौ रुपये कमाती है यहाँ पर और ये कंपनी भी सौ रुपये कमाती है, तो सर जब दोनों मिल जाएंगे, ये कंपनी मान लेते हैं, इस कंपनी का नाम मैं देता हूँ कंपनी ए और इस कंपनी का नाम देता हूँ कंपनी बी। अब बताओ ए और बी कंपनी जब मिल जाएगी तो सर कितना पैसा कमाएंगे ये लोग? आप लोग बोलेंगे सर ये सौ करोड़ कमा रही है और ये सौ करोड़ कमा रही है, सौ रुपये में बोलो चाहे जो भी बोलो, तो टोटल टू हंड्रेड करोड़ हो जाएगा। सर यही तो गलत जवाब है। जब ये कंपनी भी सौ करोड़ रुपया कमा रही है और ये कंपनी भी सौ करोड़ रुपया कमा रही है और दोनों अगर मिल भी जाते हैं, ताकत अगर डबल भी हो जाता है, फिर भी सर दो सौ करोड़ रुपये ही ये लोग कमा रहे हैं, जो कि पर कंपनी हंड्रेड करोड़ ही होगा, तो फिर फ़ायदा क्या है? फिर फ़ायदा क्या है? कंपनियां तभी मर्ज करती है सर जब दोनों मिल के बड़ा काम करेंगे और 200 करोड़ से ज़्यादा प्रॉफिट आएगा, जो कि 300 करोड़ पे ही लोग फोकस करते हैं। बात समझ में आई? जब ऐसा ही है, इतना ही है, तो सर अलग-अलग करेंगे ना, तब तो सर अलग-अलग ही हम लोग रहेंगे, साथ में मिलके फिर क्या फ़ायदा, क्या फ़ायदा? बात समझ में आ रही है? तो वन प्लस वन फाइनेंस में थ्री होता है सर, याद रखिएगा, ठीक है। इसीलिए सर ब्रोकरेज भी बोलना चाहते हैं यहाँ पर कि सर अंबुजा सीमेंट काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दे सकता है फ्यूचर में सर। और ये मैं आपको बोलूँगा है तो एक बहुत बड़ी खबर, तो जितने लोग लॉन्ग टर्म तक टिके रहेंगे वो बात अलग ही, वो अलग ही टाइप का रिटर्न कमाने वाले हैं सर। रेल विकास निगम लिमिटेड, क्या ये हज़ार रुपये के आजू बाजू जा सकता है? क्वेश्चन मार्क के साथ, क्या ये हज़ार रुपये आजू बाजू के जा, जा सकता है? देखो कहने का मतलब है आज से तो सर, कहने का मतलब आज से लगभग दो तीन साल पहले लोगों को भी नहीं पता था कि ये जो स्टॉक है लगभग जो है तीन हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे देगा, लोगों को ये भी नहीं पता था। लेकिन सच में आज के रेट में सर इसने किया ना, और आज इसका पी रेशियो भी देखिएगा तो सर फिफ्टी वन के आजू बाजू ही है, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है Vande Bharat coming soon, coming soon sir. अभी अगर आप देखोगे तो हमारे इंडिया के अंदर सर जो रेलवे सेक्टर है इसको और ज़्यादा डेवलप होना है सर, बहुत ज़्यादा डेवलप होना है। अगर आप देखोगे तो हमारा, देखो अगर मैं हॉनेस्ट तरीके से बोलूँ तो सर हमारा रेलवे सिस्टम बहुत पीछे है और हमें इसमें सर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट चाहिए, बहुत का मतलब बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट चाहिए सर। और बहुत सारे सर ये वंदे भारत के बाद तो सर आपको बुलेट ट्रेन के ऊपर खबर आपको देखने को मिल जाएंगे। 2027 तक सरकार ने बोला है कि आपको जो है अहमदाबाद से या गुजरात से मुंबई तक इस तरीके से उन लोगों को बोल रखा है कि आपको देखने को मिल जाएगा बुलेट ट्रेन सर। तो आने वाले 2027 तक सर देख लीजिएगा, मुझे लग रहा है कि RVNL कुछ बड़ा काम कर देगा, क्योंकि रेलवे के अंदर डेवलपमेंट बहुत होना है सर। ये देखिए ये जो वंदे भारत आपको देखने को मिल रहा है सर, इसकी स्पीड इंक्रीज़ की जाएगी। जब स्पीड इंक्रीज़ की जाएगी तो सर ट्रैक बदलना होगा, इलेक्ट्रिफिकेशन हर एक चीज़ बदलना पड़ेगा सर। वहाँ पर पावर का कंजप्शन ज़्यादा हो जाएगा सर इलेक्ट्रिफिकेशन के अंदर सर, कंस्ट्रक्शन भी करना पड़ेगा ना सर दोबारा, बहुत सारे कंस्ट्रक्शन करने पड़ेंगे। तो रेल विकास निगम लिमिटेड को आने वाले फ्यूचर में फ़ायदा होने वाला है सर, क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर जितने भी रेलवे ट्रैक है सर ये पुराने ज़माने के हैं सर, जिस पे ज़्यादा अच्छा इफिशियंसी के साथ ट्रेन नहीं चलती है। तो बहुत सारे नए, मैं आपको बोलूँगा कि रेलवे के लिए जो अच्छी अच्छी खबर आने वाली है, देखिए कुछ कुछ फोटोज़ आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं जो नए नए लॉन्चेस होते जा रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा ध्यान रखिएगा, रेलवे के अंदर अभी भी बहुत बड़ा डेवलपमेंट होना बाकी है सर। उसके बाद सर PTC Industries, ये कंपनी ने बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के दिया है, 80% तक का रिटर्न निकाल के दिया है सर 8 डेज में, और अभी भी सर ये लगातार भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। मैं आपको बोलूँगा देखिए थोड़ा रिस्की है, अगर आप रिस्क ले सकते हो तो मैं आपको बोलूँगा फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कंपनी में, लेकिन अगर आप रिस्क नहीं लेते हो तो फिर मैं आपको बोलूँगा कि भाई थोड़ा बहुत हमें दूर रहना चाहिए। फिर यहाँ पर देखोगे तो सर करोड़ों शेयर खरीदे गए। खरीदने वाला कौन है? मॉर्गन स्टैनली। इसने कितना खरीदा देखिए तो बोला जा रहा है three point one three crore shares. L N T finance का सर इन्होंने खरीदा, जो कि लगभग 534 करोड़ का सर ये बहुत बड़ा डील हुआ है, बहुत बड़ा डील हुआ है, बहुत बड़ा, जहाँ पर इतने बड़े लेवल में सर माल उठाया गया है। मैं आपको बोलूँगा एक बहुत अच्छी खबर है। और ख़रीदा भी कौन है सर? मॉर्गन स्टैनली, बाप रे बाप, जिसको फाइनेंस को दुनिया का राजा बोला जाता है सर। बहुत टैलेंटेड होते हैं ये लोग, बहुत सारे स्किलफुल होते हैं सर ये लोग, और इनके पास सारी जानकारी होती है बिजनेस के बारे में, बिजनेस के वैल्यूएशन के बारे में, बिजनेस मॉडल के बारे में, और इन्होंने इस कंपनी में करोड़ों शेयर खरीदे हैं। इसका मतलब उनको लग रहा है कि ये कंपनी फ्यूचर में कुछ बड़ा करने वाली है सर। देखिए अपने अपने सबका रिसर्च करने का तरीका होता है, तो आप अपने हिसाब से देखिएगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में सर।